हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले।
रंगों के त्योहार में सभी रंगों की हो भरमार, ढेर सारी खुशियों से भरा हो आपका संसार, यही दुआ है भगवान से हमारी हर बार। मुबारक हो आप सभी को होली का त्योहार। नमस्कार, jyotish gyan में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं नमिता और मेरे साथ हमेशा की तरह हमारे स्टूडियो में है हमारे बेहद खास मेहमान पामिस्ट एस्ट्रोलॉजर और वास्तु एक्सपर्ट प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी। आपका बहुत बहुत स्वागत है सर।
धन्यवाद।
दोस्तों, आज की हमारी खास पेशकश में हम प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से जानेंगे कि होली का महत्व क्या होता है, क्यों मनाई जाती है आखिर ये होली, शास्त्रों में पुराणों में होली शब्द का अर्थ क्या होता है। चलिए फिलहाल कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले तो आपको भी विश करना चाहूंगी, होली आपको बहुत बहुत मुबारक हो सर।
धन्यवाद।
वैसे इसी के साथ जानना चाहूंगी, जिस तरह से हमारे पुराणों में हर त्योहार का अलग महत्व होता है, होली की क्या महत्वता होती है?
जी, सभी दर्शकों को होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। ये कार्यक्रम को आगे बढ़ाएं। आज का दिन रात्रि जागरण का दिन है, बहुत पावन दिन है। अगर हम होली की बात करें, होला का शब्द भी इसी से बना है। कर्म मीमांसा एवं पुराणों के अनुसार होली महोत्सव का आरंभिक नाम होलाका था। महर्षि जैमिनी कृत कर्म मीमांसा शास्त्र में होलिकाधिकरण नामक स्वतंत्र कर्मकांड का वर्णन है। वात्स्यायन ऋषि ने पारंपरिक पर्व होलिका को बहुत श्रेष्ठ माना है। हेमाद्री ने होलिका को पूर्णिमा को, जो पूर्णिमा में होलिका आती है उसको होताशनी कहा है। लिंग पुराण में यदि बात करें तो फाल्गुन पूर्णिमा को फाल्गुनिका कहा गया है, इसे ऐश्वर्य देने वाली बताया गया है। वराह पुराण की भी यदि हम बात करें तो इसे पट्टवास विलासनी कहते हैं। कहने का मतलब दर्शकों, हम पूरे शास्त्रोक्त तरीके से होली को देख सकते हैं और ऐसा कोई शास्त्र नहीं, ऐसा कोई ग्रंथ नहीं जिसमें होलिका का वर्णन ना हो। होला का शब्द का जो अर्थ होता है, भुने हुए अनाज को संस्कृत में होलाका कहते हैं। तो उस दिन होलिका के दिन आज की रात्रि में हम जौ की बालें, गेहूं की बालें और नवा अन्न उसको भूनते हैं। कुछ लोग गन्ने में उसको लगा लेते हैं, कुछ बांस के डंडों में उसको लगा करके उसको भूना जाता है। आज की रात्रि बहुत कीमती रात्रि है और कार्यक्रम देखने के बाद holika dahan भद्रा रहित नक्षत्र में होता है, तो इसमें आप खास ध्यान रखें कि होली का पूजन करने जरूर जाएं। जैसे कि हमने कल आपको समस्त सामग्री कल भी हमने आपको बताई थी, आपके पास होगी, आज भी आपको एक बार जरूर याद दिलाएंगे। इसलिए आज की ये महत्वपूर्ण रात्रि आपके हाथ से नहीं जानी चाहिए। जी
अच्छा, आज का दिन वैसे बहुत खास होता है और खास करके रात्रि बहुत खास है क्योंकि holika dahan किया जाता है। और मैं जानना चाहूंगी कि holika dahan में किस तरह की पूजन सामग्री रखनी चाहिए, साथ साथ किस मंत्र का उच्चारण करना चाहिए।
जी, हमारे सभी दर्शक ध्यान से सुने।
holika dahan में आप क्या-क्या सामग्री रखें। पवित्र पवित्र जल सहित पंचपात्र आपके पास होने चाहिए। गंध, अक्षत, पुष्प, धूप, चंदन, सफ़ेद वाला सुगंधित, अबीर, गुलाल, दीप, घंटी, तांबुल, नैवेद्य, मिठाई, कोई भी भोग, सुंदर सुपारी, बिल्कुल गोल बड़ी सुपारी, मूली, कच्चे सूत की पीड़िया यानी कि एक इडली टाइप ले लें कच्चे सूत की, सरसों के दाने ले लें, घी, तेल से सना हुआ आटा। पूजन के वक्त आपको क्या बोलना है, जब आप पूजन करें वहां जाकर के बोलें, लिख लें आप लोग, हे होली देवी तुम बसंत ऋतु और कामदेव की प्रिया हो, शिशिर ऋतु के अंत में आई हो, मेरी सविधि पूजा स्वीकार करो। ऐसा आपको बोलना ही बोलना है। और उसके बाद एक काम करें, जब आप पूजन वगैरह सारा कर लेंगी या कर लेंगे तो आपने क्या करना है, होली का अग्नि जो जब जहाँ प्रज्वलित हो जाती है मंत्रों के माध्यम से, उसकी तीन परिक्रमाएं पूरे परिवार करे, सभी लोग करें। इससे बहुत बड़े बड़े कष्ट दूर होते हैं और ईश्वर का दैवी आशीर्वाद, अग्नि देवता का दैवी आशीर्वाद उस व्यक्ति को प्राप्त हो जाता है। जी।
इसी के साथ आगे बढ़ते हैं और होली पर जैसे holika dahan किया जाता है रात्रि में, तो मैं सबसे पहले यह जानना चाहूंगी holika dahan क्यों किया जाता है?
जी देखिएगा, इसके पीछे कई ऐसी कथाएं हैं, रहस्य हैं। इसको हम वैज्ञानिक आधार से भी नकार नहीं सकते, ये वैज्ञानिक आधार भी है। बहुत लोग मजाक उड़ाते हैं, अरे क्या होता है, जिन्हें मालूम नहीं वो मजाक उड़ाते हैं। देखो, सबसे पहली बात, प्रहलाद विष्णु भक्त थे और उनके जो फादर थे, पिता थे हिरण्यकश्यप, वो भगवान से नफरत करते थे और उन्होंने हमेशा कहा कि तुम विष्णु भक्ति मत करो, मेरी भक्ति करो, यानी कि मैं भगवान की तरह हूँ। लेकिन प्रहलाद माने नहीं। हिरण्यकश्यप की जो बहन थी, यानी कि प्रहलाद की बुआ, उनको एक विशेष आशीर्वाद प्राप्त था कि अग्नि सिद्धि थी उनको, कि अग्नि में वो जल नहीं सकती थी। जब तमाम जतन फेल हो गए और प्रहलाद किसी भी तरह प्रहलाद की भक्ति का अंत नहीं हुआ, तो हिरण्यकश्यप ने अपनी बहन की गोदी में प्रहलाद को बैठा करके लकड़ियों में चिनवा दिया और बोले, अगर तुम्हारा भगवान है तो देखते हैं कैसे बचाएगा। और जब अग्नि को प्रज्वलित किया गया तो क्या हुआ कि बुराई के ऊपर अच्छाई की जीत हुई। अग्नि का की ज्वालाओं में होलिका, जो उनकी बुआ थी होलिका, वो जल करके भस्म हो गई और ईश्वर की कृपा से उनके भक्त प्रहलाद से शरीर, स्वस्थ शरीर बिल्कुल बच गए। तो कहने का मतलब दर्शकों, यहाँ एक सबक और मिलता है कि जीवन में कितनी भी विषमताएं क्यों ना हो, जीवन में कितनी भी ज्वालाएं क्यों ना हो, जीवन कितना भी जावजल्यमान क्यों ना बना हो, अग्नि भीषण क्यों ना लग जाए, हमारे ग्रहों हमें क्यों ना तंग कर रहे हों, लेकिन जो ईश्वर भक्त होता है तो जिस प्रकार से होलिका से अग्नि से भगवान विष्णु ने अपने भक्त प्रहलाद को बचाया, तो वो हमें भी बचाते हैं, हमारी भी सुरक्षा करते हैं। हमें ईश्वर से हमेशा जुड़ कर के रहना चाहिए। और ये होलिका भारत में नहीं, विदेशों तक में इसको मनाया जाता है। इसका बहुत बड़ा रहस्य है। और एक रात्रि में पूरे भारतवर्ष के अंदर हजारों जगह holika dahan की जाती है। इसका एक साइंटिफिक आधार भी है और रंगों का भी एक साइंटिफिक आधार है। जी।
तो साइंटिफिक आधार की भी हम बात करेंगे, साथ साथ उस चमत्कारी उपाय को भी आपको बताएंगे जो आपको होली के दिन करना है। तो अपने कॉपी पेन एक बार फिर कहूंगी तैयार रखिएगा। फिलहाल रुक रहे हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द लौटते हैं, आप कहीं मत जाइए।
भगवान से जुड़ो और भगवान से जुड़ने का जरिया आपने बताया, बहुत अच्छा लगा, बहुत धन्यवाद। और सनातन धर्म को जिंदा रखने के लिए आप जो प्रयास कर रहे हैं बहुत सराहनीय है। हम लोग को मौका मिला है, हम लोग भाग्यशाली हैं जो आपके करीब आने का हम लोग को मौका मिला है।
ब्रेक के बाद jyotish gyan में एक बार फिर आपका स्वागत है। आज हम होली की महत्वता के बारे में प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से जान रहे हैं। तो ब्रेक में जाने से पहले आपने बहुत खूबसूरत कथा कहानी हमें सुनाई प्रहलाद की। तो आपने कहा कि रंगों का भी एक साइंटिफिक आधार होता है। मैं यही जानना चाह रही थी, जब holika dahan हुआ रात्रि में तो अगले दिन इसे गुलाल रंगों से क्यों मनाया जाता है?
हाँ, बड़ा अच्छा सवाल, सुंदर सवाल सभी के लिए। देखिए, एक यहाँ पर कथा और है, डुड्ढा नाम की राक्षसी। आज भी ठूंड, बच्चे ठूंड किसको कहते हैं? जो सूख जाता है। बच्चों में एक ऐसा रोग होता है, बच्चे सूखते चले जाते हैं। तो ठुंडा नाम की राक्षसी को भी अंत शोर हाय हुल्ला करके उसको समाप्त किया गया था। दूसरी बात, संधि बेला, शिशिर ऋतु खत्म होती है, यानी कि सर्दियां समाप्त होती हैं और गर्मी की ऋतु का अर्थात बसंत ऋतु का आगमन हो जाता है। और एक चीज और ध्यान से सुन लें हमारे सभी दर्शक, एक जनवरी को बड़े धूमधाम से आप नववर्ष मनाते हो। ये अंग्रेजी नववर्ष है। हिंदू नववर्ष होलिका से अगले दिन प्रारंभ होता है, यानी कि कल से। वो बात अलग है कि जब जब नवरात्रि आते हैं, शुभ दिन आते हैं, हम उससे नववर्ष मानते हैं, लेकिन कल से हमारा नववर्ष संवत्सर का पहला दिन प्रारंभ हो जाता है। तो जैसे आप अंग्रेजी महीने को धूमधाम से मनाते हो क्योंकि उसका एड प्रचार इतना विश्व में हुआ, और हम भारत के बहुत सारे धर्म को, बहुत सारे विचारों को, बहुत सारे माध्यमों को भूलते गए। तो कल से हमारा नववर्ष भी है। और दूसरी बात कि ये ऋतु जब दो ऋतुएं बदलती हैं या जब दो ऋतुओं की आपस में संधि होती है तो बहुत से संक्रामक रोग पैदा हो जाते हैं। चेचक, मलेरिया, टाइफाइड, खसरा आदि रोग प्रारंभ हो जाते हैं। और हमारे ऋषियों ने रंगों को यूज़ करना बताया, और किस रंग को बताया वो भी बताया, पलाश के फूल।
ढाक के फूल, जिसको हम टेसू के पुष्प कहते हैं, टेसू के फूल का जो रंग होता है दर्शकों, इतना चमत्कारिक होता है कि शरीर के ऊपर जब लग जाता है तो ये खसरा, चेचक, मलेरिया जैसी बीमारियों को दूर कर देता है। वो दुख की बात है कि आजकल लोग कीचड़ फेंकते हैं, गोबर फेंकते हैं, गंदी चीज़ों से होली खेलते हैं, भूल गए अपने शास्त्रों का माध्यम में, वो बात और है। इसलिए ध्यान रखें, कल जब आप होली खेलें तो अगर टेसू के फूल, मैं पिछले कई दिन से आपको बताता आ रहा हूँ, टेसू के फूलों का ही रंगों का प्रयोग करें या ज़्यादा ज़्यादा गुलाल, अबीर, इस प्रकार के रंगों का यदि आप प्रयोग करेंगे तो रंग हमारे मन के चित्त को बातें हैं। और डॉक्टरी में, मेडिकल साइंस में भी कलर थेरेपी आती है। आप जानते हैं कलर थेरेपी के जिस व्यक्ति को कलर के माध्यम से, रंगों के माध्यम से डॉक्टर साहब अपने मरीज़ को ठीक करते हैं, तो हमारे ऋषियों ने ये सोच तो हजारों वर्ष पहले सोची थी, जो सोच आज बहुत पूरे विश्व में काम आ रही है। जी।
अच्छा, holika dahan हम देखते हैं सर कि कुछ जगह पर किया जाता है और कुछ लोग इसकी महत्वता को नहीं जानते तो holika dahan नहीं करते।
नहीं जानते।
एक तो मैं ये जानना चाहूंगी कि सबको holika dahan क्या करना चाहिए, इसकी महत्वता, और दूसरा holika dahan चौराहे पर किया जाता है, नुक्कड़ पे, चौराहे पर, ऐसा क्यों?
हाँ। देखिए, इसके दो कारण हैं कि अब तो होलिका बहुत कम दिखती है, लोग भी, भी स्मृत होते गए हैं, भूलते गए हैं। अब घर में छोटी मोटी होली जलाई नहीं जा सकती। एक समय था, मेरे खुद याद है कि आज से अगर मैं 20 वर्ष पहले की बात करूं, और आज भी कई जगह बहुत विशाल तरीके से होली को जलाया जाता है, तो घरों में इतनी बड़ी होली का दहन नहीं किया जा सकता, चौराहे पर इसलिए किया जाता है। अब तो चौराहे नहीं रहे, छोटी छोटी जगह हो गई हैं, कंजस्टेड जगह हो गई हैं। तो पहले खुले मैदान होते थे, चौराहे होते थे, तो वहाँ पर विशाल जब होलाष्टक प्रारंभ हो जाते हैं, ठीक पूर्णिमा से, अष्टमी से लेकर पूर्णिमा तक होलाष्टक लग जाते हैं। उस दिन मंत्रों के माध्यम से एक डंडा झंडे के सहित ज़मीन में गाड़ा जाता है और आसपास आसी पड़ोसी लोग वहाँ अपनी मन से श्रद्धा से लकड़ियाँ चिनना शुरू कर देते हैं और एक विशाल रूप लकड़ियों लकड़ियों का बन जाता है। और इतने बड़े अग्नियों के समूह के लिए इसलिए चौराहे का चयन किया जाता है ताकि कहीं किसी प्रकार की कोई किसी को हानि ना पहुंच सके। और एक ही रात्रि में पूरे भारत के अंदर बहुत सारी जब होलिकाएं जलाई जाती हैं तो आकाश में एक इस प्रकार की उष्णता का आवास आ जाता है कि जिससे खसरा, मलेरिया, चेचक, टाइफाइड जैसी बीमारियों को कंट्रोल किया जाता है और उसमें विभिन्न प्रकार की सामग्रियां भी डाली जाती हैं। ये इसका साइंटिफिक रीज़न भी है। लेकिन अब हम सब कुछ भूलते जा रहे हैं। अब तो कहीं बच्चे चार पांच लकड़ी ऐसी रख लेते हैं, झाड़ फन्नूस रख करके होलिका को जला दिया जाता है। ये महात्म्य में नहीं है। आज की रात्रि दर्शकों जागरण की रात्रि है। आज की रात्रि में आपका पढ़ा हुआ एक मंत्र चालीस दिन एक तरफ और आज की रात्रि एक तरफ। ध्यान रखना, होलिका जब चित्कारे मार रही हो, जब चटर चटर की आवाज़ें होलिका से आ रही हो, उस समय कुंडलिनी जागरण भी फुसफुसा करके ढाई लपेटे लिए हुए कुंडलिनी जागृत हो जाती है, लेकिन इसके लिए पहले से अभ्यास करना पड़ता है। तो आज के दिन आप अपनी साधना को जरूर बढ़ाना। अभी हम एक चमत्कारिक उपाय भी आपको बताएंगे, ध्यान रखें आप। जी,
तो होली पर चमत्कारी प्रयोग क्या कुछ कर सकते हैं?
हाँ, हमारे सभी दर्शक लिख लें, जो बहुत ज़्यादा बीमार रहते हैं, विभिन्न प्रकार की तकलीफ़ें शरीर में रहती हैं, बारह वर्ष कैसे हम अच्छे रहें, हमारा कल से नववर्ष प्रारंभ हो जाएगा, तो कैसे हम नववर्ष को अच्छा करें। अपनी लंबाई के बराबर कच्चा सूत लेकर के जाएं, नाप लें, उसका गोला सा बना करके अपने मस्तक से लगा करके होलिका में डाल दें। इससे वर्ष भर के कष्ट कट जाते हैं। होलिका की भस्म को अपने मस्तक पर दर्शकों को अवश्य लगाना। होलिका की भस्म स्वच्छ डिब्बे में भरकर घर में रखने से बुरी नज़र व अनेक नकारात्मक विचार नष्ट हो जाते हैं, ये ध्यान रखें। इस प्रकार से जो भी करता है, ये जो हमने सूत का प्रयोग आपको बताया है, ये करने से तो बहुत अच्छा लाभ मिलता है। वर्ष भर हमारे शरीर के आने वाले कष्ट होलिका में जिस प्रकार से होलिका नष्ट हुई, बुराई नष्ट हुई और प्रहलाद की जीत हुई, उसी प्रकार से हम जो कच्चा सूत उसमें डालते हैं अपने शरीर से नाप करके, हमारे सभी कष्ट कट जाते हैं। और कल से जो हमारा नववर्ष प्रारंभ होगा, पूरा वर्ष, पूरे बारह महीने भगवान की कृपा से, अग्निदेव की कृपा से, विष्णु भगवान की कृपा से, तैंतीस कोटि देवी देवताओं की कृपा से विशिष्ट चमत्कारिक हमें प्रभाव दिखाते हैं। जी,
ये तो पूजा के वक्त हम कर सकते हैं, और, और क्या कुछ खास किया जा सकता है होली के दिन?
जी जी, आइए जानें होली पर आप क्या विशेष कर सकते हैं। होली का फाल्गुन शुक्ल अष्टमी से आप क्या करें कि कुछ लोग हिंडोले में भी बैठते हैं। आठ दिन होलाष्टक मनाया जाता है। जो लोग फाल्गुन पूर्णिमा के दिन शांत चित्त से हिंडोले में झूलते हुए श्री गोविंद पुरुषोत्तम के दर्शन करते हैं, वे निश्चय ही वैकुंठ लोक में वास करते हैं। और एक चीज़ और बता दें, होलिका हमारे देश में ही नहीं विदेशों में भी मनाई जाती है, विभिन्न रूपों में मनाई जाती है। जैसे कि इटली में रेडिका, फ्रांस, जर्मनी, साइबेरिया, साइबेरिया तथा अमेरिका आदि में इस हेलोइन के नाम से भी जाना जाता है। जी,
तो ये सब आपने बताया, मुझे लगता है आज वक्त कम पड़ गया है, लेकिन सवालों का सिलसिला तो इसी तरह जारी रहेगा। फिलहाल आपका बहुत बहुत शुक्रिया करना चाहूंगी जो आप यहाँ और इतनी महत्वता होली के त्योहार में हमें बताई।
पुनः सभी को होली की हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद।
ज़िंदगी के इस प्रवाह में तमाम लोग डिप्रेशन के इस हालात से गुजर रहे हैं। सफलता असफलता अपनी जगह की बात है, लेकिन पता नहीं किन कितने सारे लोगों को इन्होंने डिप्रेशन से उबारा है, नया मोटिवेशन दिया है काम का। इनका जो एक अनुभव था कि एक मेरी बातें इनसे लगातार कभी कभार हो जाया करती हैं। एक दिन मेरी बात हो रही थी, अचानक इन्होंने प्रश्न किया कि क्या आपके यहाँ कौवे आ रहे हैं? मैं बहुत तेज चौंका।
करीब चार पाँच दिनों से कौओं का झुंड मेरे घर पे मंडरा रहा था, तो मैं यही सोचने परेशान था ये शुभ है अशुभ है क्या चीज़ है। तो मैं इनसे मैंने प्रश्न किया कि क्या मैंने आपको बताया कि मेरे घर में कौवे आ रहे हैं? कहने नहीं, मुझको दिखाई पड़ रहा है। तो कुछ तो अलौकिक है इनमें। दूसरा क्या है जो इनका उद्देश्य है, जब महाकुंभ में आए थे मेरी इनसे वार्ता हुई तो मैंने इनका उद्देश्य जानना चाहा कि किस उद्देश्य के लिए आप काम कर रहे हैं। तो जो उद्देश्य उन्होंने मुझको बताया, मैं मन से इनके उद्देश्य के साथ जुड़ गया। इनके साथ तो जुड़ा था ही, अब इनके उद्देश्य के साथ भी हूँ मैं।
हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।